हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Nursing Trends चैनल पे। मैं राकेश प्रजापत आपके लिए लेके आ गया हूँ Nursing Trends क्वेश्चन का वीडियो नंबर 26। ये क्वेश्चन भविष्य में होने वाले सभी नर्सिंग एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पूर्व में हुई नर्सिंग एग्जाम में 2 से 3 बार रिपीट हो चुके हैं। तो एंड तक इस वीडियो मेरे साथ बने रहिए और इन क्वेश्चन और आंसर को समझिए। चलिए आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, which is the most common occupational hazard of computer worker. Computer worker के लिए मोस्ट कॉमन ऑक्यूपेशनल हेजार्ड क्या है? यानी जो लॉन्ग टाइम तक कंप्यूटर पर काम करते हैं, कंप्यूटर टाइपिंग करते हैं, उनमें कौन सी बीमारी हो सकती है? ऑप्शन है cancer, lung disease, cataract and carpal tunnel syndrome. तो कंप्यूटर वर्कर में कार्पल टनल सिंड्रोम है वो मोस्ट कॉमन होता है, सबसे ज़्यादा होता है। कार्पल टनल सिंड्रोम में फ्रेंड्स उसके हाथों और उंगलियों में नमनेस या फिर टिंगलिंग या फिर पेन होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, inhalation of cotton fibre dust over long period of time causes. यानी लंबे समय तक कॉटन फाइबर डस्ट का अगर इनहेलेशन किया जाए तो उसमें कौन सी बीमारी हो सकती है? ये बीमारी उन लोगों में होते हैं जो रुई का काम करते हैं, रुई के गद्दे भरना, रुई की रजाई भरना या कॉटन फैक्ट्रीज में जो काम करते हैं उनको ये ज़्यादा हो सकती है। तो उन लोगों में क्या हो सकता है? सिलिकोसिस, एंथ्रेकोसिस, बाइसिनोसिस या बेगासोसिस। तो फ्रेंड्स लंबे समय तक कॉटन फाइबर डस्ट अगर इनहेलेशन हो तो उसको हो सकता है byssinosis. Option C is right, byssinosis. अब एंथ्रेकोसिस और बेगासोसिस क्या होते हैं यह भी बता देता हूँ। और सिलिकोसिस क्या होता है? सिलिकोसिस का मतलब है इनहेलेशन ऑफ सिलिका डस्ट, यानी लंबे टाइम तक अगर कोई सिलिका डस्ट को इनहेल करे, जैसे जो मजदूर खदानों में काम करते हैं और मार्बल्स की फैक्ट्रीज में काम करते हैं, मिट्टी में काम करते हैं, उनमें सिलिका डस्ट है वो इनहेलेशन होने की सबसे ज़्यादा संभावना होती है और उनको सिलिकोसिस हो सकता है। एंथ्राकोसिस हो सकता है इनहेलेशन ऑफ कोल डस्ट, यानी कोयले की जो डस्ट है वो अगर लंबे समय, लंबे समय तक इनहेल की जाए तो उसको एंथ्रेकोसिस हो सकता है, यानी कोयले की खदानों में काम करने वालों को एंथ्रेकोसिस हो सकता है। बेगासोसिस इनहेलेशन ऑफ बैगेज, यानी गन्ने का भूसा, यानी जहाँ पर, अ, कागज़ बनाए जाते हैं, गन्ने के भूसे से कागज़ बनाए जाते हैं, तो उन लोगों में गन्ने के भूसे का लॉन्ग टाइम तक इनहेलेशन होता है और उनमें बेगासोसिस डिजीज़ है वो हो जाती है। तो ये तीनों चारों डिजीज़ होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, Segregation of patients on priority based in emergency condition is called, यानी इमरजेंसी कंडीशन में पेशेंट्स की प्रायोरिटी तय करने के लिए जो क्राइटेरिया का नाम है वो क्या है। इमरजेंसी कंडीशंस में अपने किस तरह से तय करेंगे कि पहले किस पेशेंट को देखा जाएगा और बाद में किस पेशेंट को देखा जाएगा, तो इस चीज़ को कहते हैं मिराज, लेवाज, ट्राइएज या फिर कोलाज। तो ये कहलाएगा triage. Option C is right, triage. Triage में क्या है देखो, four colour code system used in triage. Triage में ती-, चार कलर कोड सिस्टम यूज किए जाते हैं। रेड, रेड का मतलब है हाईएस्ट प्रायोरिटी यानी अर्जेंट, यानी वो केसेज, वो पेशेंट्स जिनको सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी दी जाएगी और उनको सबसे पहले अर्जेंटली देखा जाएगा ताकि उनकी लाइफ है वो सेव हो सके। जैसे चेस्ट पेन या फिर जिनको सांस में दिक्कत हो, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो उनको, या फिर ब्लीडिंग्स के ज़्यादा केसेज हो, तो वो, अ, रेड कलर के क्राइटेरिया में आएंगे, उनको हाईएस्ट प्रायोरिटी दी जाएगी, उनको अर्जेंट की कैटेगरी में रखा जाएगा। उसके बाद में आता है येलो, ये होती है मीडियम प्रायोरिटी, इनको थोड़ी सी, अ, कम प्रायोरिटी दी जाती है इमरजेंसी कंडीशंस के लायक जो केसेज होते हैं उसमें ये आते हैं। उसके बाद में आते हैं green, ambulatory patient with minor injury, यानी ये जो पेशेंट होते हैं ये चल फिर सकते हैं और इनके छोटी मोटी कोई चोट होती है जो बैंडेज या ड्रेसिंग करने से ठीक हो सकती है। और सबसे लास्ट में आता है black, indicate to going to die. Black का मतलब है वो पेशेंट्स जिनमें आप चाहे कुछ भी कर लो उनका जो मरना है वो निश्चित है, यानी वो डाई होने निश्चित है, तो वो ब्लैक कैटेगरी में आते हैं और उनको सबसे लास्ट में देखा जाता है। तो अगर आपके पास मास कैजुअलिटी आती है तो आप ट्राइएज के आधार पर डिसाइड करोगे। रेड कलर में उन पेशेंट्स को लोगो जिनको तुरंत देखने की जरूरत है, वरना नहीं देखा तो वो एक्सपायर हो सकते हैं। उसके बाद में मीडियम प्रायोरिटी यानी इमरजेंसी कंडीशंस के पेशेंट होते हैं जिनको देखना जरूरी होता है। उसके बाद में ग्रीन, तो वो पेशेंट्स जो चल फिर सकते हैं और उनको छोटी सी की, अ, चोट है तो वो हो जाएंगे ग्रीन में। और ब्लैक का मतलब ये है कि या तो जो मर चुके हैं या फिर वो कैंडिडेट्स जिनमें चाहे कुछ भी कर लो वो मरेंगे ही, तो उनको सबसे लास्ट में देखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend. As per the birth and death registration act 1969 by government of India, it is compulsory to register all death within, यानी जन्म एंड मृत्यु रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर जो भारत सरकार का है उसके अकॉर्डिंग डेथ को कितने दिनों के अंदर अंदर रजिस्टर्ड करना कंपलसरी है? दस दिन, चौदह दिन, सात दिन या फिर इक्कीस दिन। तो लेटेस्ट ट्रेंड के अकॉर्डिंग जो birth and death registration act 1969 है उसके अकॉर्डिंग 21 डेज में डेथ का रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। Option D is right, 21 days. Birth registration within 21 days. और बर्थ का जो रजिस्ट्रेशन है, जन्म का जो रजिस्ट्रेशन है, वो भी 21 डेज में ही किया जाना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ESI act passed into which year? ESI act है वो किस ईयर में पास हुआ? तो ईएसआई जो एक्ट है वो 1948 में पास हुआ था। Option B is right, employ state insurance act, जिसकी भर्ती अभी वर्तमान में रनिंग चल रही है और राजस्थान की भर्ती है वो कैंसिल हो गई है। तो जिन लोगों ने राजस्थान से अप्लाई किया था ESIC की स्टाफ नर्स वैकेंसी के लिए, वो दूसरे स्टेट से अप्लाई करें। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend, gerontology nursing deals with. Gerontology nursing है वो क्या करती है, किस पेशेंट्स के साथ डील्स करती है, उनकी किसकी केयर करती है? तो option A care of patient with terminal illness, care of patient with genetic problems, या फिर केयर ऑफ ओल्डर एडल्ट्स, या फिर care of patients in community settings. तो जेरेंटोलॉजी का मतलब है स्टडी ऑफ एजिंग। तो option C is right, care of older adults, यानी बुढ़ा, बूढ़े जो लोग हैं उनकी केयर करना और बुढ़ापे की वजह से जो बीमारियां हो गई है उन लोगों की केयर करना, care of older adults gerontology कहलाता है। Option C is right. Next क्यों लेते हैं friend, entomology is the science that study. एंटो-, entomology में किसकी स्टडी की जाती है? Behaviour of human beings, insects behaviour और आर्ट्स, या फिर फॉर्मेशन ऑफ रॉक्स। तो एंटेमोलॉजी में, अ, इंसेक्ट्स की स्टडी की जाती है। Option B is right, insects यानी कीड़े मकोड़ों के बारे में स्टडी की जाती है एंटेमोलॉजी में। Option B is right. Next question लेते हैं, the first step in the process of purification of water at large scale. Large scale पर वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए फर्स्ट स्टेप है वो क्या है? तो स्टोरेज, फिल्ट्रेशन, डिसइंफेक्शन या फिर बॉइलिंग। तो अगर लार्ज स्केल पर वाटर का प्यूरिफिकेशन करेंगे तो उस प्रोसेस में जो फर्स्ट स्टेप होगा वो होगा storage. Option A is right. इसमें तीन प्रोसेस काम में ली जाती है, सबसे पहले स्टोरेज, उसके बाद में फिल्ट्रेशन और उसके बाद में डिसइंफेक्शन। ये तीनों चीज़ें हैं वो काम में ली जाती है लार्ज स्केल पे वाटर का प्यूरिफिकेशन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं friend, a single tablet 0.5 gram of chlorine is sufficient to disinfect water. यानी 0.5 ग्राम की जो क्लोरीन की टेबलेट है वो कितने पानी को डिसइंफेक्ट कर सकती है? तो 10 लीटर, 15 या 20 लीटर या 25 लीटर ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो आधा ग्राम की टेबलेट होती है, 0.5 ग्राम की क्लोरीन की टेबलेट होती है, वो 20 लीटर पानी को डिसइंफेक्ट कर सकती है। Option C is right, 20 litre of water. Next question लेते हैं, Occupational disease farmers lung is caused by. Farmers lungs जो एक डिजीज है ये किसके कारण होती है? कोल डस्ट, सिलिका या फिर हे और ग्रेन डस्ट या फिर एस्बेस्टोस। तो फ्रेंड्स जो फार्मर्स लंग्स होता है तो नाम से ही जाहिर हो रहा है फार्मर लोगों की होती है, तो ऑप्शन सी is right, हे और ग्रेन डस्ट, यानी जो भूसा है या फिर मोटे अनाज का भूसा है उसका लॉन्ग टाइम तक इनहेलेशन हो तो उससे फार्मर्स लंग्स डिजीज है वो हो जाती है। ऑप्शन सी is right, हे और ग्रेन डस्ट। तो ये थे आज के क्वेश्चन फ्रेंड। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब तथा पास में घंटे का जो निशान आ रहा है उसको भी दबा लो ताकि नेक्स्ट वीडियो को आप कभी भी नहीं मिस नहीं करोगे और नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों इजाज़त दीजिए, मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में।